आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
UP_Board की प्रायोगिक परीक्षाएं तीन फरवरी से शुरू होंगी। परीक्षा दो चरणों में कराई जाएगी। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से तारीख की घोषणा कर दी गई है। इस परीक्षा की विस्तृत जानकारी जिला निरीक्षक कार्यालय से मिली है।
उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद UP_Board की प्रायोगिक परीक्षा का गुरुवार को ऐलान हो गया। प्रायोगिक परीक्षाएं दो चरणों में होंगी और उनकी सीसीटीवी कैमरे से निगरानी कराई जाएगी। पहले चरण की परीक्षा 3 फरवरी से शुरू हो रही है, जबकि दूसरा चरण 13 फरवरी से शुरू होकर 22 फरवरी तक चलेगा। इंटरमीडिएट की परीक्षाओं के लिए UP_Board परीक्षकों की तैनाती करेगा। वहीं हाई स्कूल में आंतरिक मूल्यांकन प्रधानाचार्य के माध्यम से कराया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज द्वारा संचालित वर्ष 2021 की इंटरमीडिएट की प्रयोगात्मक परीक्षाएं क्रमानुसार दो चरणों में जनपदों में संपन्न कराई जाएंगी, जो कि इस प्रकार हैं। प्रथम चरण 3 फरवरी से 12 फरवरी तक। मंडलों के नाम आगरा, सहारनपुर, बरेली, लखनऊ, झांसी, चित्रकूट, फैजाबाद, आजमगढ़, देवीपाटन, बस्ती। दूसरा चरण 13 फरवरी से 22 फरवरी तक। मंडलों के नाम अलीगढ़, मेरठ, मुरादाबाद, कानपुर, प्रयागराज, मिर्जापुर, वाराणसी, गोरखपुर। इस बार होने वाली बोर्ड परीक्षाओं में शिक्षा विभाग का कोविड 19 को देखते हुए कुछ अहम फैसले लिए गए हैं, जो कि विद्यार्थियों के लिए लाभजनक सिद्ध होंगे। UP_Board के सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने प्रायोगिक परीक्षाओं का विस्तृत कार्यक्रम जारी करते हुए सभी जिला विद्यालयों निरीक्षकों को तैयारी शुरू करने के निर्देश दिए गए हैं। UP_Board पहले से ही हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की लिखित परीक्षाएं मार्च व अप्रैल में कराने का संकेत एकेडमिक कैलेंडर में दे चुका है। संभव है कि जल्द ही परीक्षा कार्यक्रम का भी ऐलान हो जाएगा।